दोस्तों नोशकार, ओनलाइन गुरुकुल ट्रिक्स में आपका श्वागत है बिहार CAT B8 2019 के कॉंसलिंग का तीसरा चलन आज से प्राडम बहु चुका है ये देखे हमारे पास एक न्यूज है, ये अपका दैनिक जागन का न्यूज है आज क्या दिया हुआ है, कि B8 की 29,000 से टे हुवी फूल, 5,500 के लिए आज कॉंसलिंग मतलब ये हुआ कि थर्ड कॉंसलिंग के लिए जो फ्रेस एलोटमेंट होना है उसकी संख्या लगवा गए 5,500, ये आपका फ्रेस एलोटमेंट होगा अब देखिए इसमें क्या न्यूज है, वेफसाइट पर कॉंसलिंग का सेडूल अपलोट किया जा चुका है और जमा करना होगा उनलाइन सुल्क, जो फ्रेस एलोटमेंट है, उन्हें उनलाइन जो कॉंसलिंग सुल्क है, वो जमा करना पड़ेगा साथी साथ 2,000 का जो सीट कंफरमेशन फी है, वो जमा करके आपको कॉंसलिंग में जाना होगा तो न्यूज देखते हैं क्या है, राजजी के सरकारी और नीजी बीएट कॉलेजों में नामांकिन के लिए कॉंसलिंग के दो चर्णों के बाद 34,450 ये टोटल नमबर अप सीट्स है, बीएड कॉलेज साथ मिला के इसमें से लगवग 29,000 सीटे भड़ गई है, अब सेश 5,500 सीटों के लिए तिरतिये चर्ण की कॉंसलिंग सुकुरवार से 2 सिप्टों में प्रारम्भ होगी तो यहाँ पे किलियर है आपका कि 5,500 सीट जो है आपका फ्रेस एलोट्मेंट के लिए बचा हुआ है, बाकी जो आपको यह नज़र आ रहा है, जो भी लोग फ्रोटिंग चूस किये हैं, वो आपका इसमें से अंदर आ जाएंगे, 29 जार के अंदर आ जाएंगे राज नोडल पदादिकारी डॉक्टर एस्पी सिन्ह ने बताया कि तिरतिय कॉंसलिंग का सेडूल, बीएट, सीटी और नालंदा खुला विश्विद्यारे की वेबसाइट, यह जो नालंदा आपिन इनिवर्सिटी डॉट कॉम पर अपलोड कर दिया गया है, 22 मही तक निर रोल नंबर पड़ेगा उस दिन जाना होगा, और ग्यानमान पहुचना है, अपने जिस दिन जिनका कॉंसलिंग रहेगा उस दिन, और 19 मही को लोगसभा चुनाव के लिए मद्दान होना है, इस करन कॉंसलिंग अस्थागित किया गया है, 19 तरिक को, और कॉंसलिंग में साम अवेदन होना है, तो जब यह तीसरा तिनों कॉंसलिंग हो जाएगा, उसके बाद का स्टेज है, आपको कि स्टेट स्पोर्ट राउंड, SSR राउंड से कह रहे हैं, तो वह 12 जुन को जो है, आपको डिक्लिरेशन होना है, कि सीट कितना बैकेंट रहेगा, तो उसी के बारे जो भी एड्मिशन होगा, जिनको एड्मिशन लेना है, साड़ा प्रोसेस बारे जुन से पहले ही समाप्त हो जाएगा, आप बारे जुन से पहले भी सीट डिक्लिरेशन हो जाएगा, तो बारे जुन से जो है आपको ऑनलाइन, जो आपका प्रेकरिया है, SSR का वो प्रोसेस श्रू होगा और यहां लिखा हुआ है चाहज जेन से पहले अभ्यार्थियों कावण्टित कालेजों में नामंकन सुनी सीथ कर लेना है कहा जाड़ा है कि छो जुन से पहले जो है जो तीसरा कॉंसलिंग तक पहला दूसरा तीसरा तीनों की जो भी फ्रीजिंग जो चूज किय जिनको कॉलेज एड्मिशन लेना है वो 6 जुन तक जो अपना एड्मिशन ले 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 ताकि जो आपका जो सीट वेकेंसी होगा SSR के लिए वो किलियर किया जा सके तो ये 6 जुन से पहले अभिवर्थियों को नामंकन सुनिसित कर लेना है राज जी नोडल पतादिकारी ने बताया कि पहली दूसरी और तीसरी कॉंसलिंग का दार पर 30 मही तक अभिवर्थियों को नामंकन सुनिसित कर लेना है किसी कारवर्वर्थ को ये बड़ती जिदी छूट जाता है तो चार जुन तक उन्हें हर हाल में नामंकन सुनिसित कर लेना होगा मतलब 30 मही तक कही टार्गेट रखा है लेकि जिदी कुछ प्रॉलेम आता है तो चार से छे जुन तक के अंदर आपको इसको एड्मिशन ले लेनी है और साथ ही साथ 6 जून के बाद जो है आपका प्रोसेस सुरू हो जाएगा कि किस कॉलेज में कितना भैकेंट सीट है तो 6 जून के यहाँ पर देख लिए हमारे पास यह अपडेट है कि 6 जून को नामंकन के बाद रिक्ट सीटों की मिलेगी जानकारी तो यहाँ पर देखे हेडिंग में क्या क्या दिया हुआ है 19 को मद्दान करना स्थेकित रही 19 को कॉंसलिंग नहीं होगा 22 को तिरतिये चरन की कॉंसलिंग हो जाएगी समाप्त 17 से लेके 22 का जो कॉंसलिंग है वो 22 को आपको समाप्त हो जाएगी 30 तक ब्यर्थियों को लेना होगा नमांकन बैदे विए 4 मही तक देढ़ा है सड़ी 4 जून तक देढ़ा है और फिर से हेडिंग है कि 6 को मिलेगी डिक सीटों की जानकारी मतलब कॉलेज प्रशाशन 5 जून तक नमांकन लेने वाले ब्यर्थियों की नाम और एक सीटों की सुची नोडल एजनसी नालंदा खुलाब श्विद्याले को सौब देगा एनोई की वेबसाइट पे 6 जून को किसी कॉलेज में कितनी सीटे डिक थे इसकी सुचना अपलोड कर दी जाएगी बैदी पर ये पहले वाले में बोला जा रहाता है कि 12 जून को इसका डिकलेशन होगा लेकिन ये जो पेपर का निउज है उसमें कहा जा रहा है कि 6 जून को ही आपका किस कॉलेज में कितना वेकेंसी है वो आ जाएगा थर्ड राउंड के बाद स्पोर्ट राउंड के लिए कोई भी दे सकता है विकल्प मतलब जो लोग क्वालिफाई कर चुके हैं और जिन्होंने कॉंसलिंग में एडविशन नहीं लिया या फिर उन्हें कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ था तो उसमें अपलाई कर सकते हैं स्पोर राउंड के लिए तीनों कॉंसलिंग से इसको कोई मतलब नहीं है शाती साथ उसमें जो आपको कॉलेज प्रिफरेंस फिर अप करना होगा तो मेधा अंग के आधार पर अभियर्थियों की सुची जारी की जाएगी सुची में सामी अभियर्थियों की कॉंसलिंग से सम्मन्दित कॉलेज अवंटित कर दिया जाएगा नेश देखें यहाँ पर है कि कितने अभियर्थियों ने फ्लोटिंग विकल्प चुना है जो आपको फर्स्ट जो कॉंसलिंग हुआ था सेकेंड कॉंसलिंग तो फैनली जो थर्ड कॉंसलिंग के लिए जितने लोग फ्लोटिंग के ओप्षन का जो चूस किये हैं वो 6800 की संखियां है राजी नोडल पताधिकारी ने बताया कि दूतिय चरन के बाद फ्लोटिंग विकल्प चुनने वाले बेर्थियों की संखियां 6800 है पहले चरन में 8000 से अधिक अभियर्थियों ने फ्लोटिंग विकल्प चुना तथा 33 सुची में कॉलेज आवंटित नहीं हुआ वो पुर्व आवंटित कॉलेज भी नमंग कर ले सकते हैं अतलब यह हुआ कि जो लोग फ्लोटिंग कंटिन्यू कर दिये थे तो उनको जो है वो पहले फस्ट राउंड या सकेंड राउंड दोनों में से किसी में भी आप कॉलेज मेंविशन ले सकते हैं अब कॉंसिलिंग में क्या क्या लेके जाना निवार जै इसके लिए देख लिए यहाँ पर अभियर्थियों को कॉंसिलिंग के दौड़ान बीट सीटी का प्रिवेश पत्र अंक और परमान पत्र और जो भी आपका कास सर्टिफिकेट होगा इंकम सर्टिफिकेट होगा और एक आपको आपको आईडी प्रूफ लेके जाना है जैसे आधार कार्ड हो गया पेन कार्ड हो गया कोई भी जिसमें फोटो है आपका उसमें आपको कर सकते हैं वो आपको अपने जो है अभी तक इसमें सारे 5000 जो है फ्रेस एलोट्मेंट है तो कुल मिला के जिदी देखा जाए तो इस बार जो एड्मिशन लेना है थर्ड कॉंसलिंग के बाद वो 6800 प्लस 5500 तो कुल मिला के हो जाता है 12300 के आश पास तो 12300 सीट पर जो होना है तो इस पर अब कितना SSR में खाली रहता है बेकेंट सीट रहती है इस पर हमनों बाद में अनलैसिस करेंगे अब ते के लिए ये न्यूज हमारे पास आया तो हम सोचे आपके पास सेर कर दें बैदी वे यदि आपको मेरा प्रियाश प्रशंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक बाली मेर को सब्सक्राइब